Booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। क्या आपने देखा है कभी-कभी दिन के समय सूरज अचानक छुप जाता है? ऐसा सूर्य ग्रहण के कारण होता है। जाने सूर्य ग्रहण कब और क्यों होता है। कहानी का शीर्षक है सूर्य ग्रहण। लिखी है Pratham Content Group. चित्रांकन Mitrarun Halder. प्रकाशन Pratham Education Foundation. कहानी का वाचन Asawari Doshi. कभी-कभी दिन के समय सूर्य अचानक छुप जाता है और थोड़ी देर के लिए दिन में भी ऐसा लगता है जैसे रात हो गई हो। ऐसा सूर्य ग्रहण के कारण होता है। असल में चांद धरती के इर्द गिर्द घूमता है और ये दोनों सूर्य के इर्द गिर्द घूमते हैं। इसके साथ ही धरती और चांद अपनी अपनी धुरियों पर लट्टू की तरह भी घूमते हैं। ऐसे ही घूमते घूमते ये तीनों जब एक सीध में आ जाते हैं और चांद धरती और सूर्य के बीच में होता है तो चांद की परछाई धरती पर पड़ जाती है। थोड़ी देर के लिए सूर्य दिखता नहीं है। इसी को सूर्य ग्रहण कहते हैं। चांद सूर्य से बहुत छोटा है, फिर भी वो सूर्य को ढक लेता है क्योंकि सूर्य चांद की तुलना में 400 गुना दूर है। इसलिए वो आकार में चांद से 400 गुना बड़ा होने के बावजूद चांद के बराबर दिखता है। दूर की चीजें हमें छोटी दिखाई देती है। इसी वजह से चांद इतने बड़े सूर्य को अपने पीछे छुपा पाता है। सूर्य ग्रहण दिखने में बहुत सुंदर लगता है, पर इसे नंगी आंखों से देखना हानिकारक होता है। सूर्य की तरफ देखने से आंखें खराब हो सकती है। सूर्य ग्रहण के समय हालांकि सूर्य चांद के पीछे छुपा होता है, लेकिन जैसे ही चांद उसके आगे से हटता है सूर्य फिर चमकने लगता है। इसलिए सूर्य ग्रहण को बिना गहरे काले रंग के चश्मे के देखना हानिकारक होता है। तो अगली बार सूर्य ग्रहण देखोगे तो ये बात ध्यान रखोगे ना। ये है eclipse व्यूअर ग्लासेस, यानी गहरे काले रंग के चश्मे जिनकी मदद से सूर्य ग्रहण देख सकते हैं। और ये था पार्शियल Solar Eclipse यानी कि आंशिक सूर्य ग्रहण, जो इस साल 25 अक्टूबर 2022 के दिन हम सब देख पाए थे। और ऐसी बहुत सारी कहानियाँ सुनने के लिए booksthatspeak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा, YouTube पर और अलग-अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। Website www.booksthatspeak.com। मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय, धन्यवाद।